साल 2023 में एक अटैक पूरी दुनिया को बदल देगा अब कौन करेगा इससे हमाई रक्षा इस बार खुद के लिए नहीं देश की रक्षा के लिए आ रही है नागिरी अब सबकी भाली डवर्ण पर हम लेकर आ गए है ये वाली वीडियो नागिक रीक्री एशन तो मैं बनी हूं प्रत अनागिन 2008Bl और मैं क्या बनी हूं ओको वीडियो के एंड में पता से ले ओ तो वने आना थ्रू आउट अगर मिस कर लिए ना तो इसको देखना आ मिस कर निकल जो यहां से, दस लेंगे, हम तुमें दस लेंगे अभी उनसे दिकाह नहीं आए है, तो देखो यार तो उसका फोन और वालेट दोनों बसें थे, तो हम जानना चाहते कि तो हम हो गए रेडी और मैं आ गई हूँ अपने नागिन के अफ़तार में यह तो हो गए रेडी पर हमें अपना रूप बदलना पर बाकिये, धीरे-धीर बदलेंगे, रूप जाओ, सबर रखो सबर गोरो और मैंने इसलिए बदले क्योंकि बच्चे कि नाप हो गया है और मेरी बेटी बचा रही है उसे, उन लोग बच्चो को मतलब कि फर्स सीन की बात करें जिसमें इसकी बेटी जोगी, वो कुछ बच्चो को बचाएगी और मुझे किसी ने गोली मार दी मगर क्यों अच्छे तुम तर नागिन हो जो तुम तर नागिन लोग उसे तुम बात ही नहीं करते है कि बात की बात कि बात राइदा व 제 मोस करेंज नहीं." καлыक में थे पॉल CBDDDDDDDDDD येरे सुआ तुम नहीं याएगा पही पांच्छ नागिनنआगिजिए बच्चों को आगवा करके तुने सही नहीं किया, तुझे सजार मिलेगी, मौत मिलेगी कैसे डूण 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 में अपनी बेटी को, किस हाल में होगी, पता नहीं ठीक होगी भी या नहीं ये जो नाकिन दुश्मनों से लेड रही थी, वो मेरी ही बेटी हो सकती है बचाओ, बचाओ, बचाओ रुको बच्चों, क्या हुआ? वो अंकल पकड के लिए जा रहे थी, नागी ने बचा लिया कहां होगी मेरी बेटी, किस हाल में होगी? बच्चों के साज जूट करने में तो भात आगी मुझे बचाओ और सुनने में आया के चिपकली आभर चडगी आया हमारी नागिन गिर्कटार पर चडगी आया अँछ राइँ आप नेश की रूपतार जूँ पर जाया हुए य। तेरी एक्तिक टेख हम मर गए हमले हरी हाँ, नागिन हूँ मैं नागिन, नागिनो की नागिन, शेष नागिन और मैं तोता हूँ हरे का लर्का, मिर्ची दो उड़के दिखाता हूँ पांक साब की मौसी, साब की मौसी तुम प्रथा हो, नागिन, नागिन, मैं तो नागिन नहीं हूँ, अभी पता चल जाएगा, जब मैं तुछ पे आप, आपने असली रोप में, वरना मैं तुझे मार डालूगी, तुझे पता है तु नागिन है हाँ, नागिन हूँ मैं नागिन, नागिनों की नागिन, शेश नागिन मुझे पता था तु जिन्दा है, तब नहीं मरे तो क्या, तु अब मरे मुझे दोखा दिया, पर आज, आज तेरी मौत होगी अब मुझे आज, आज शेश नागिन, सब पता होगी यह यह की कह रहे हुआ है ? प्रमीच और प्रेफटायि क्यों कि असुरो मों कहीं देशा अब मुझे आज, शेश चिरश डालाई आप इसमुसरी घृचिक का जो भी राधनी है उसके बढ़ना है? अजए प्रचन है इसके बढ़ना है इसके सिजद्चन है क्या तुम स्नागमानी को श्राप्मुत कर लगी हो या नहीं तो शिखांगी एलवटा यह थो फॉर तो लाइट ओन रॉर नहीं यह जो बारी रहे तो अज़ा सेची बेगी निया हुआ है अभी एक और नागिन आने वाली है गाइस दो नागिनों को तो देख लिया, अब अब अतीसरी नागिन की बारी है तो मिलते हैं 13 है आप लॉट आई? हाँ, मैं एक शेच नागिन के साथ ऐसा बढ़ता हूँ होते नहीं देख सकती तो सिवान की लॉट आई हो तुम मुझे लगा हो तुम मेरे हादों से बचने ही पाई होगी बदला लेने आई हो मैंने कहा ना मैं बदला लेने नहीं आई हूँ मैं इसकी रक्षा करने आई हूँ देखो ना, इसे बचाने आई और खुद ही बच गई अले फुल एक बात बताओ इसे महा नागरानिय उसे शेश नागरानिय बनाने से पहले एक बात में सोचा नहीं क्या ऐसे ही कोई भी नाम दे दिया हम तो यही चाहते थे ना कि इसका यह हाल देख कि तुम यहां आजाओ और पस जाओ और देखो तुमने बिलकुल ऐसा ही किया क्यूं किया तुम लोगोंने मेरे साथ ऐसा पापा आपने तुम मुझे जन्म दिया था जिंदगी दी थी फिर मौत क्यों देदी और र्की तुम तुमने तु मुझे प्यार करने का जन्मो जन्मो साथ निभाने का वादा किया था न मैने तुमसे कभी प्यारने कीयाता यह तुम्हारी गलत फर्म ले थी तु छोड़ दे ते मारा क्यों? डोली में लेके आयते और अर्थी में वेज रहे हैं। आप एक काम करो इस नागमनी को श्राफ मुख कर दो। शिवांगी एक आखरी बार पूछ रहे हूं। क्या तुम इस नागमनी को श्राफ मुख कर रही हो या नहीं। जब तक नागमनी तुम लोगों के हाथ में, मैं उसे नहीं छूँगी। सोच लो, फिर से मारी जाओ भी तुम। महा नागरानी है वो। तुम्हे क्या रखता है। तुम हुकम दोगे और वो इस नागमनी को श्राफ मुख कर देंगी। कभी नहीं। तो चलो फिर्म, कुछ एंटेटीनमेंट हो जाए। तुम्हे रखता है। तुम्हे। तुम्हे रखता है। तो कैसे लगे हम तीनो नागिन आपको। आपको पसंद आयोंगे तो कमेंट करके जरूर बताना। और अगर चाहते हो कि मैं अशे और भी डिक्रिशिंस लेते हैं तो वीटियो को डेड़ सारे लाइक करगो याँ और कॉमेंट्स में बता भी देना हो के तो मास अब मिलेंगे न्यू वीडियो में तब तक के लिए देखे हैं और बाई-बाई